हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू देस्टिनेशन फिर साइंस मीडिटेशन दोस्तों मशूर साइंटिस्ट अलवर्ट आइंस्टीन निकोला टेसला और सर आईजेक न्यूटन आखिर क्या था उनमें कि वो इतनी मेहनत के बाबजूद रिलाक्स रहते थे और अपनी मन को शांत र इस वीडियो में मैं आपनी बहुत बड़ी रिसेर्च और एक नई फिलोस्पी आपके सामने रखना चाहता हूं तो मैं चाहता हूं कि आप एक एक वर्ड को बहुत ही केरफुली सुने और अपने लाइफ में आत्मसाथ करें इसका सीक्रेट है कि वो अपने लाइफ में फि रिसल्ट क्रेट कर सकते हैं effortlessly, easily जो कि ये मशूर scientists, physicists अपनी लाइफ में क्रेट करते हैं नमबर वन इस law of inertia and law of momentum ये simple यही कहता है कि कोई भी चीज अगर रुकी वोई है तो रुके रहना चाहती है और कोई भी चीज अगर movement में है तो चलते रहना चाहती है दोस्तों इसको अपने life में थोड़ा सा correlate करने की कोशिस करने एकदम शान दिमाग के साथ जब आप exercise नहीं करते हैं exercise शुरू करना चाहते हैं तो आपका मन आपके सामने हजार रीजन्स दीता है कि आज मौसम खराब है आज मसल में पेइन हो रहा है आज मैंने टैबलेट नहीं ली आज आज आफिस के लिए लेट हो रहा है आज मैंने खाना ज़्यादा खा लिया वगयरा वगयरा लेकिन दोस्तों जिस दिन आपने exercise क momentum को continue रख पाएंगे हो सकता है कि कोई ऐसा दोस्त आजाए जो कि आपको रोज exercise के लिए ले जाए हो सकता है कि आप exercise को interesting पाने लगे हो सकता है कि वहाँ कुछ ऐसा हो जिसको कि आप बहुत ज़्यादा like करने लगे दोस्तों ये है magic of momentum इसलिए किसी भी काम को रुको मत जब आप रुके रहोगे आपका mind और universe उसको रुके रखेगा आप movement करो छोटी से छोटी हरकत करो और एक momentum create करो एक speed create करो और आप ये देखोगे कि universe और आपका brain पूरी तरह से आप corporate कर रहा है इसी बात को psychologists इस तरह से कहते हैं कि कोई भी चीज open chapter अगर हमारे सामने है किसी काम को मैंने शुरू कर दिया तो वो एक open chapter है और mind हमेशा chapters को close करना चाहता है वो उसको finish करना चाहेगा तो अगर आपने exercise की शुरुआत कर दिया किसी business की शुरुआत कर दी किसी काम की शुरुआत कर दी तो brain ये पूरी कोशिस करेगा आपको motivate करेगा energy देगा आपको enthusiasm देगा कि आ source of gravity के कारण गिरना चाहती है यही हमारे life के साथ भी सत्य है हमारा चरित्र हमारी personality हमारा character हमारा जो भी potential है वो हर चीज़ नश्ट होना चाहता है गिरना चाहता है even हमारा mind हमारे विचार, हमारी फिलोसपी, हर चीज गिरना चाहती है, अगर हम उसको कोई सहारा ना दें, लेकिन उसी तरह से अगर इसी पैन को आपने सहारा दे दिया, तो ये यही रुख जाती है, इसी तरह से अगर आप अपने ब्रेन के एनरजी को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, आप अपने लाइफ को मुचा उठाना चाहते हैं, तो आपको इसको सहारा देना पड़ेगा, अगर आप अपने ब्रेन को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, तो इसको कोई नई स्टोरी सुनाएं, इसको कोई नई तरीके दिखाएं, वो नए तरीके सीखें, जिससे कि आप अपनी कमपनी के लिए लिन्च पिन बन जाएं, मतलब कि कोई आपको हटा ही न सके, आपके बिना वो काम न हो सके अगर आप एक painter बनना चाहते हैं और मशूर painter बनना चाहते हैं तो आप अपनी painting में इस तरह की quality लाएं ऐसी productivity लाएं कि लोग उसको देखकर surprised हो जाएं और आप अपने field के धुरंधर बन जाएं एक masterpiece बन जाएं number three is law of friction दोस्तों friction वो force है जो कि कोई भी body अगर move कर रहे हैं दूसरे surface पे तो उसको रोकना चाहती है या उसके लिए अवरोध पैदा करती है दोस्तों अभी यहाँ इस concept को बहुते ध्यान से समझने के कोशिश करें समझ लो कि एक box है आप उसको धक्का देना शुरू कर रहे ह तो उस समय जो force है वो force बहुत ही जादा लगता है यह है static friction लेकिन जब आपने एक बार box को हिला दिया तो अब जो friction का force लग रहा है अब जो अवरोध लग रहा है वो अवरोध negligible होता है बहुत ही कम होता है इसको कहते हैं dynamic friction दोस्तों अब आप इसको अपने life में correlate करने की को जब भी आप किसी काम को शुरू करना चाहते हैं आपने देखा होगा कि आपके सामने बहुत सारे अवरोध आते हैं आपने किसी बिजनेस को करना शुरू किया आपको कोई idea नहीं मिलता आपको पूंजी नहीं मिलती कोई आपको support नहीं करता लोग आपका मजाक उड़ाते ह लोग आप पे ताने करते हैं, कमेंट्स करते हैं, आपके फैमिली वाले भी आपका साथ नहीं देते हैं, बहुत सारी बाते हो सकती हैं, लेकिन दोस्तों, यह शुरुवात है और यहाँ पे स्टैटिक फ्रिक्शन लग रहा है, जो कि यह फोर्स, यह अबरोध, यह रेसिस्ट करना शुरुआत में मुस्किल होता है, लेकिन बाद में उसको चलाए जाने के लिए बहुत कम ताकत की ज़रुवत पड़ती है, उसी तरह से आपका बिजनस हो, या आपके रिष्टे हो, चाहे आपका हेल्थ हो, या आप कोई भी चेंज अपनी लाइप में लाना चाहते है आप अगर एक छोटा से छोटा एक्शन जैसे लेना शुरू करते हैं, तो जो भी अबरोध आपकी लाइप में, यूनिवर्स, या फिर आपके अंदर से, या फिर आपकी लोग उत्पन कर रहे हैं, उसका बहुत बड़ा फ्रैक्शन कम हो जाता है, इसलिए मैसेज यही है क क्या करना है, अगर हेल्थ को अच्छा करना है, तो इंतजार मत करिए, आप शुरूआत कर दीजे, एक छोटी सी शुरूआत करिए, अगर आप अपने प्रोफेशनल लाइप में कुछ अच्छा करना चाहते हैं, तो वेट मत करिए, बिजनेस स्टार्ट नहीं कर सकते हैं, कोई जॉब स्टार्ट करिए, अगर जॉब नहीं मिल रही है, तो फ्री में काम करिए, स्किल लीजिए, सीखिए, इसी तरह से आप अपनी लाइफ को बहतर बना सकते हैं, ये बात हमेशा याद रखना, कि शुरूआत में जब तक आप अठके रहोगे, तब तक जो प्रिंसपल्स हैं, जो कि बहुत important principles हैं, आप इनको अपने लाइफ में अपलाई करने की कोशिश करें, और देखें कि किस तरह से आपकी लाइफ आसान होती है, effortless होती है, smooth होती है, मैं चाहता हूँ कि अगर ये वीडियो आपको पसंद आई, तो आप इसको अपने दोस्तो तक जरूर forward करें, इस चैनल को अभी के अभी subscribe करिए, और दोस्तों मुझे Instagram पर भी आप follow कर सकते हैं, वहाँ पे भी मैं आपको motivational और scientific tools आपके साथ share करता रहूँगा, thank you, thank you.